मैंने सोच लिया, मैं ब्रेक अप करनूगा उससे, हद कर रखा है उसने, अब एक रुपे जे में नहीं बचता यार, महिने में सेलरी आती है, उससे पहले खर्चा हो जाता है, उधारी में कट रही है जिंदगी, सही क्या रहा भाई, पता नहीं कैसा जहल रहा तूस बंदी को इतनी जज्मेंटल है, मेरी वाली को देख, जजी नहीं करती भाई, 29 सेकिंड में कैसे जज कर ले या कोई किसी को, देख, भाभी आ गई, तो तुनिया क्या कर रहा है, निकलना है या से, हलो बीबी, हाई बीबी, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, अरे मुझे भी तुमस क्या, मैंना मतलब है, बोलो ना, I want break-up, break-up, अचानक से, इसे break-up क्यों, कोई तो reason होगा न, क्यों करना है break-up, क्योंकि तुम बहुत अच्छे हो, ऐसा बंदा नहीं चाहिए मुझे, है, अच्छा हो, मुझे करना था तेर से break-up, ऐसे कैसे पहले आके break-up कर लिया तुने, इतनी देर से planning कर रहा था मैं, तु आई फटा फटते और आके break-up, ऐसे नहीं होता, मैंनी खेल रहा है, एक मिन, तुम्हें क्यों करना है break-up, क्योंकि, क्योंकि तु बिल्कुल अच्छी नहीं है, तु एक नंबर की gold digger है, तेरे चक्कर में न, मेरा bank balance मेरी bed duration जितना कम हो अगर कहीं बाहर जाना है, तो जरूरी है कि रूफ टॉप वाले cafe पर ही जाना है, औरे कहीं नॉर्मल जगह नहीं खा सकते हैं, आँ खाना, यहां साला मैं खुद Abby Bass पहन रहा हूं, लेकिन तु तो H&M से कपड़े खरीद करीद के न मेरी, छोड़, नहीं जाना मुझे जलोटा पसंद है, एक और बात, हाँ, यह रिकलाइनर की सीट बुक करना जरूरी है पिचर देखने के लिए, हम नॉर्मल सीट भी तो बुक कर सकते हैं न, नॉर्मल सीट पे बैठके इंसानों की तरह भी तो पिचर देख सकते हैं लेकिन नहीं, तु गोल्डिगर है, चु तुम पागल हो क्या, यह इतने महंगे कपड़े क्यों दिये हैं? यार, उस दिन मॉल में तुम नहीं का था ना, कि एड्रेस तुमें बहुत पसंद है, तो मैंने ओनलाइन ओडर करती, अरे लेकिन यह सेम सरोजनी में भी मिल जाता है, अरे यार, तुम मेरी बंदी हो, यार मेरी बंदी सरोजनी कपड़े पैन के डिसको जाएगी, या? चाल, ठीक है, थैंक यू, लेव यू, किसने मागे थे तेरे से ब्रैंड़े कपड़े, लेकिन फिर भी, गोल्डिगर तो मैं हूँ, मूवी, वो रिकलाइनर पे मूवी देखना जरूरी है, नॉर्मली भी तो अब तो फोन रख मुझे बुकिंग करनी है, ठीक है? आज चल, ठीक है, बाइ, ओकि बाइ, रिकलाइनर पे देखने में मजा आता है, ना? तुझे ना? अरे पर वो तो मैंने तेरे कमफर्ट के बारे में सोचा था ना? ये सल तुने खुद अपनी मर्जी से किया, लेकिन फ अरे तो भाई, अनूप जलोटा का फैन हो, चल, फ्लाश पैक, हाँ चल, बेबी, अरे तुम, क्या सुन रही है, अनूप जैन, ले सुन, तुम्हे पसंद है न, अनूप जैन, मैंने दो टिक्टे बुक करिया उसके कॉंसर्ट की, वो भी, फ्रेंट रो वी वी आईपी, अर कि तुम्हे इससे क्या फरक बड़ता है, ओफो, बहुत फाल तु खर्चा करता है तू, अरे तेरे लिए कुछ भी, चल, अब पदा चला में, कि मैं क्यों तुझे वो महंगी गिफ्ट्स देने को मना करती थी, ये सब जो भी दिया है, ये सब तुने खुद अपनी मर्जी स मैंने नहीं मांगा तेरे से, you know what, तुम जैसे लड़कों की यही प्रॉब्लम होती है, पहले खुद कूल बनने के लिए इतना सारा खर्चा करते हो, और फिर, एंड में बोलते थे हो, कि यार, मेरी बंदी तो गोल्डिगर है, तुम लड़की तो ये टाग देके निकल जात मैं मैंने पता नहीं क्या-क्या बोल दिया, मेरी गलती है, तुम गोल्डिगर नहीं है, हां, तुम लेकिन एक बात बता, तुम रेक अप क्यो करना चाहती थी, बस वाइप नहीं हो दी थी, ना, वाइप, हां, हो, ओके, ब्रेक अफ देन, देन, ब्रेक अप, चल फेर, मैं एक मिनेटा, मैं ये कह रहा था कि मैं नहीं चाहता कि मैं तेरा कैरेक्टर डिफाइन करूँ एज गोल्डिगर हां, तो ये जो है न, ये तेरे लिए, ओ, स्वीट बेभी, सॉरी लेटर दे रहा है, ओ, के ता क्यूट, अपै पागा लेका, सॉरी लेटर नहीं है ये, ये व कर गी, देख ले एक बार, तो क्या डिसाइड किया, कैसे पेमेंट करना चाहोगी, अरे यार, मदा कर रही थी, तुम तु सीरिस होगा है, अरे यार, तुम जैसे केरिंग बॉइफ्रेंट से कॉन प्रेकप करेगा, ये रखो न, चलो, मैं चलती हूँ, ममी इंतिजार कर रही हूँगी, रात को बात करते है, कॉल पे, बेबी, मैं ये कह रहा था कि कल वो मूवी देखने चले, रिक्लाइनर की सीट बुक कर लूँ, नहीं, मनलब, नॉर्मल देखते है, मैं बुक करती हूँ, ठीके बेबी, रात को, चलो, बाई, लव यू, लव कौन ब्रीक अफ करता है, अपया मादर, ठोड़ना याल, जुबाप लागा, लागारे, नमक इसकी का, है, तेरे इसकी का, अजीब चूती है या,